दोस्तों आज हम बात करेंगे कैमरा सर्विसिंग के बारे में और ये कैमरा सर्विसिंग जो है वो आप अपने घर में बैठ के कर सकते हैं। तो आज मैंने सोचा क्यों ना जो है आज मैं आपको थोड़े से सिंपल स्टेप्स के अंदर बताऊं कि किस तरह से आप छोटी-छोटी चीज़ों को इस्तेमाल करके अपनी कैमरा की अच्छी खासी सर्विसिंग कर पाएंगे। इसके लिए जो भी चीज़ें मैं इस्तेमाल करूंगा वो ज़्यादातर चीज़ें आपको अपने घर में मिल जाएंगी। तो इस वीडियो को आप एंड तक ज़रूर देखिए। So welcome back to my channel friends, this is Maneesh Saxena. आइए शुरुआत करते हैं। दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये है, जब भी आप अपनी कैमरा की सर्विसिंग करने बैठे हैं तो यहाँ पर एक बात का ध्यान रखना है, वो ये कि आपको अपनी कैमरा की बैटरी 100% चार्ज करनी है। ये मैं क्यों कह रहा हूँ इसका कारण मैं आपको आगे बताऊंगा। अब दूसरी बात समझ लीजिए दोस्तों कि कैमरा सर्विसिंग में सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है। तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है दोस्तों, हम अपने कैमरा के sensor को क्लीन करें। दूसरे नंबर पे दोस्तों जो हमारा कैमरा का आप देख पा रहे हैं ये इस तरह का पीछे जो lcd screen होता है उसे ठीक से साफ़ करें। तीसरी चीज़ जो है, जो हमारा viewfinder होता है हम उसे ठीक से साफ़ करें। और ओवरऑल फोर्थ नंबर पे आता है जो ओवरऑल हमारी बॉडी है कैमरा की, उसे जो है हम बहुत ठीक से क्लीन करें। और बस अगर आप ये चार स्टेप कर लेंगे, चार चीज़ें साफ़ कर लेंगे तो आप देखेंगे कि आपका कैमरा जो है वो बहुत ही अच्छी से परफॉर्मेंस देगा, सब कुछ जो है बिल्कुल नया नया नज़र आएगा और आपको एक अच्छी फीलिंग आएगी कि आपने घर में बैठ के जो है अपना कैमरा सर्विस कर लिया। तो दोस्तों सबसे पहले आपको ज़रूरत पड़ेगी इस rocket blower की। बहुत ही काम की चीज़ है, अगर आपके घर में नहीं है तो आप इसे अमेज़ॉन से मंगा सकते हैं। मैं इसका लिंक जो है लगा दूंगा नीचे अमेज़ॉन में। और जो दूसरी चीज़ की ज़रूरत पड़ेगी दोस्तों वो है ये लिक्विड जो आप मेरे हाथ में देख पा रहे हैं। ये लिक्विड दोस्तों हमारे स्पेक्टिकल्स को साफ़ करने के काम आ रहा है, देख पा रहे हैं मेरे हाथ में है इस वक्त। और ये आपको अपने घर में किसी भी बड़े बुजुर्ग या अगर आप स्पेक्स लगाते हैं तो आपके घर में ज़रूर होगा ये। तो इसके लिए जो है आपको यहाँ वहाँ ज़्यादा भागने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तीसरी सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है दोस्तों वो है आप मेरे हाथ में देख रहे हैं microfibre cloth. ये भी जो है हमारे चश्मे को साफ़ करने के काम आता है, तो ये भी आपको घर में मिल ही जाएगा। और दोस्तों जो चौथी चीज़ की आपको ज़रूरत पड़ेगी वो है आप मेरे हाथ में देख पा रहे हैं ये ईयरबड्स जो हम अपने घर में रखते हैं, तो ये भी आपको जो है अपने घर में मिल जाएगी। अब इसको कैसे यूज़ करना है वो मैं आपको बताने वाला हूँ। और आखिर में दोस्तों आपको जिस चीज़ की ज़रूरत पड़ेगी वो है एक टूथब्रश। इस तरह का आप देख पा रहे हैं मेरे हाथ में, ये आपको घर में आसानी से मिल ही जाएगा। सबसे पहले दोस्तों आपको ये ध्यान रखना है कि हम शुरुआत करेंगे sensor से। अब आप अपने कैमरा को यहाँ से जो है इस तरह से ऑन कर लेते हैं और यहाँ पर हमें दबाना है मेन्यू का बटन। और मेन्यू में आप देखेंगे एक ये रेंच जैसा जो है, ये देखिए ये आपको एक सिंबल मिलेगा, इस पे जाना है। यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिल रहा है जैसा कि आप स्क्रीन पे देखा देख पा रहे हैं, क्लीन इमेज sensor. तो पहले हमें सबसे पहले इसे प्रेस करना है, यानी कि शुरुआत हमें जो है इमेज का जो कैमरा के अंदर जो ऑप्शन दिया है उससे शुरुआत करनी है। तो पहले हम इसको इस तरह से प्रेस करेंगे। यहाँ पर ये कह रहा है क्लीन नाउ, तो हम इसे कर देंगे ओके। तो आप देख रहे देख पा रहे हैं कि क्लीनिंग इमेज sensor यानी कि इमेज का जो sensor है वो कैमरा खुद साफ कर रहा है। आप देख पा रहे हैं स्क्रीन पे। अब ध्यान रखिए जब आप इस तरह से करें तो कैमरा आपका जो है हार्ड सरफेस पे रखा होना चाहिए, जैसा कि ये अभी हार्ड सरफेस के ऊपर रखा हुआ है। तो एक बार और कर लेते हैं, देखिए इस तरह से दो बार कर लीजिए, अगर बहुत टाइम हो गया है तो एक बार हम और कर लेते हैं।
वापस क्लीनिंग इमेज sensor आ गया स्क्रीन पे लिखा हुआ, और कैमरा भी जो है मैंने हार्ड सरफेस पर रखा है। हाथ में पकड़ के आपको नहीं करना है क्योंकि अंदर वाइब्रेशन होता है, तो इस बात का ध्यान रखना है। अब दोस्तों हम देखते हैं आगे का हिस्सा। तो आप देख रहे हैं यहाँ पर जो है, यहाँ पर आप देख पा रहे हैं हमें एक mirror दिखाई दे रहा है। इस mirror के पीछे जो है एक्चुअल में हमारा sensor होता है। तो अब हमें ध्यान रखना है कि अब हमें sensor को और भी अच्छे से क्लीन करना है, तो इस mirror को जो है, ये mirror को हम ऊपर करेंगे। अब कैसे ऊपर करना है दोस्तों, यहाँ पर वापस आपको अपने कैमरा में जाना है और कैमरा को करना है ऑन। इस तरह से हम जाएंगे वापस मेन्यू बटन में, रेंच वाला जो है हम सिंबल सेलेक्ट करेंगे, देखिए यहाँ से, और यहाँ पर लिखा हुआ आ रहा है दोस्तों, आप देख पा रहे हैं lock mirror up for cleaning. तो अब हम जो क्या करेंगे दोस्तों, इसको सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पर लिखा आ रहा है स्टार्ट। तो जैसे हम स्टार्ट पे क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ पर आ गया, ये mirror जो है वो हो जाता है ऊपर। When shutter release button is pressed, when shutter release button is pressed the mirror lifts and shutter opens. अब क्या होगा दोस्तों, जैसे ही मैं यहाँ पर देखिए इसको दबाऊंगा तो शटर जो है वो ऊपर चला जाएगा। मैं थोड़ा सा फ्रंट पे ले लेता हूँ इस तरह से, देखिए, और जैसे ही मैं प्रेस करूँगा ऐसे ही देखिए, ये देखिए ऊपर चला गया, देख रहे हैं आप, mirror चला गया ऊपर। और अब आपको जो है sensor दिखाई दे रहा है, ये कैमरा का sensor. अब यहाँ पर आपको करना क्या है दोस्तों, यहाँ पर रोल आता है हमारे इस, ये देखिए इस ब्लोअर का, और आपको बहुत ही संभाल के जो है इस तरह से, ये देखिए, ये इस तरह से आपको, मैं थोड़ा सा कैमरा एंगल ठीक कर लेता हूँ कि देखिए आपको इस तरह से उल्टा रखना है इसको, और यहाँ से जो है हमको ब्लो करना है इस तरह से, देखिए। तो जो भी sensor में डस्ट जमी होगी दोस्तों, वो डस्ट जो है वो नीचे गिरेगी आके। तो ये आपको तेज़ी से प्रेस करना है। ध्यान रखिए कि जब आप rocket blower से साफ़ करें तो ये जो निडल है, ये निडल अंदर टच नहीं करनी चाहिए किसी भी सूरत में, नहीं तो आपका sensor डैमेज हो सकता है। बहुत ही सावधानी से आपको इस तरह से करना है, उल्टा करके। जब ये हमने क्लीन कर लिया इस तरह से, तो हमें क्या करना है, कैमरे को जैसे हम ऑफ़ करेंगे mirror जो है नीचे आ जाएगा। तो मैं यहाँ से कैमरा को कर देता हूँ ऑफ, ये देखिए। तो अब मैं कैमरा टर्न करूँगा तो आप देख पा रहे हैं यहाँ आपको mirror वापस दिखाई दे रहा है। ये देखिए mirror इस तरह से नीचे आ गया। एक बार हम जो है इसे दोबारा इस तरह से और साफ़ कर लेते हैं, ताकि अगर mirror पे भी कुछ डस्ट पार्टिकल्स हैं तो वो नीचे आ जाएंगे। ये सबसे इंपॉर्टेंट स्टेप है दोस्तों, ये आप घर बैठ के कर सकते हो, क्योंकि जब सर्विस सेंटर में जाओगे तो बहुत पैसा लेते हैं वो लोग ये सब करने का। अब जो हमारा अगला स्टेप रहेगा वो रहेगा हमारा इस lcd screen को क्लीन करना। तो सबसे पहले इस कवर को हम इस तरह से हटा देंगे। देखिए दोस्तों, ये मैंने कवर हटा दिया। आप देख पा रहे हैं कितना डस्ट जो है यहाँ पर जमा हुआ है, क्योंकि काफ़ी महीनों से जो है ये साफ़ नहीं हुआ। अब इसको साफ़ कैसे करना है दोस्तों, तो इसके लिए मैं यूज़ करूँगा देखिए microfibre cloth, ये मेरे हाथ में आप देख पा रहे हैं। और साथ में जो है ये आप देख पा रहे हैं मेरा जो लिक्विड जो मैंने आपको बताया था, कोई भी आपके घर में किसी भी बुज़ुर्ग का जो स्पेक्ट स्पेक्स होते हैं उनके पास ये ज़रूर मिल जाएगा, नहीं है तो आप ये स्पेक्टिकल्स की शॉप से ले सकते हैं। अब यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि इसको सीधा जो है यहाँ से हमें या इसके ऊपर या स्क्रीन के ऊपर स्प्रे नहीं करना है। तो मैं प्रेफर नहीं करता हूँ कि सीधा स्क्रीन के ऊपर कोई लिक्विड जाए, उसकी बजाय मैं स्प्रे करूँगा इस microfibre cloth पे। देखिए इस तरह से, ये देखिए ये मैंने यहाँ पर स्प्रे किया। अब यहाँ आपको ध्यान रखना है क्लीन करते वक्त आप एक साइड से लीजिए, देखिए इस तरह से, आपको ऐसे रोटेशन में नहीं करना है। रोटेशन में करेंगे तो जो भी डस्ट पार्टिकल्स हैं वो स्क्रैच डाल सकते हैं। तो आपको देखिए इस तरह से एक साइड में इसको इस तरह से क्लीन करना है, कोई भी एक साइड, या तो आप इस साइड कर सकते हैं या आप इस साइड कर सकते हैं, लेफ्ट लेफ्ट टू राइट या राइट टू लेफ्ट, इस तरह से। तो आप देख रहे हैं स्क्रीन जो है हमारी पूरी अच्छे से <clears throat> क्लीन हो गई है और जो हमारा पीछे का हिस्सा है, जो ड्राई हिस्सा है, उससे हम बाद में इसे इस तरह से क्लीन भी कर सकते हैं। तो आप देख रहे हैं बहुत आसानी से जो है हमने अपने lcd screen को जो है ये देखिए बहुत आसानी से हमने क्लीन कर लिया। और यही हिस्सा जो है ऊपर का, ये हमें यूज़ करना है हमारे इस ये जो ऊपर डिस्प्ले स्क्रीन है इसके ऊपर। और आप देख रहे हैं यहाँ पे जो डिस्प्ले होता है जहाँ पे हम आईएसओ और ये सब देख पाते हैं, यहाँ पर भी आपको सिमिलर तरीके से क्लीन करना है। तो आप देख रहे हैं कि जो भी डस्ट है वो सारी हमारी ये देखिए निकल गई है और कैमरा जो हमारा अभी एकदम धीरे धीरे जो है थोड़ा अच्छा दिखाई देने लगा है, आप देख रहे हैं। और एक बार और थोड़ा सा left to right and right to left. अब जो हमारा अगला स्टेप रहेगा दोस्तों वो रहेगा हमारा, ये देखिए ये हमारा टूथब्रश आप देख पा रहे हैं, इससे हमें जो क्लीन करना है वो करना है इसका बॉडी इस तरह से। अब ये ध्यान रखिए टूथब्रश जो है इससे हमें lcd screen या इस स्क्रीन पे या डिस्प्ले के ऊपर नहीं करना है, क्योंकि यहाँ पर इस तरह से स्क्रैच आ सकते हैं। हमें करना है इस बॉडी को क्लीन, देखिए इस तरह से। तो जो भी डस्ट जमी होगी वो डस्ट सारी जो है दोस्तों वो निकल जाती है। देखिए इधर से कॉर्नर के ऊपर काफ़ी डस्ट जो है जमी रहती है और यहाँ पर आप अच्छे से ब्रश से पूरा क्लीन कर सकते हैं। और जहाँ पर डस्ट नहीं है उस उस एरिया को छोड़ दीजिए। खामा खा जो है हमें ऐसे एरिया को नहीं छूना है जहाँ पर ऑलरेडी क्लीन है। जहाँ पर क्लीनिंग नहीं है आप सिर्फ उस एरिया को ही क्लीन कीजिए। देखिए तो ये सारी जो डस्ट है हल्की हल्की जम जाती है महीनों में, ये सारी डस्ट आपकी जो है निकल जाएगी। सिमिलरली आगे का हिस्सा जो है उसे भी जो है हम इस तरह से क्लीन कर लेते हैं। स्पेशली ये जो जहाँ से हमारी ग्रिप होती है वो इससे में काफ़ी जो है पसीना, डस्ट, हाथ वाथ लगते रहते हैं, तो इसे हम ज़रूर साफ़ करना चाहिए। बाकी I think camera is in a good condition, तो प्रॉब्लम नहीं आएगा। और ये चीज़ें दोस्तों आपको ध्यान रखना है कि बहुत ही सावधानी से करना है। यहाँ पर कुछ भी चीज़ों का आप ध्यान रखिए कि डैमेज मत कर दीजिए। आप ऐसे sensor में या अंदर कैमरे को खोल के mirror पे या sensor पे जो है ब्रश नहीं लगा दीजिए। और बहुत प्रेस जो है बहुत लाइटली करना है, ऐसा नहीं बहुत दबा दबा के करना है, बहुत लाइटली प्रेस करना है ताकि हमें डस्ट निकालनी है, उससे कुश्ती नहीं लड़नी है। तो आप देख रहे हैं काफ़ी हद तक हमारा ये जो क्लीन हो गया है। और एक बार जो है हम वापस microfibre cloth लेंगे और उससे हम जो है यहाँ से भी थोड़ा थोड़ा इसको क्लीन कर देंगे। तो आप देख रहे हैं हमारा जो कैमरा है वो अब बहुत ही अच्छे से सर्विस हो गया है ऑलमोस्ट। और ये microfibre cloth जो है दोस्तों ये आपको खूब सारे रखने हैं अपने पास, क्योंकि इसकी ज़रूरत आपको हमेशा पड़ती रहेगी। मैं अमेज़ॉन में एक लिंक लगा रहा हूँ जहाँ से आपको ये पूरी किट भी मिल जाती है, तो अगर आपको थोड़ा सा पैसा खर्च करना है तो वो पैसा खर्च करके भी आप मंगा सकते हैं। अब जो दोस्तों हमारा अगला स्टेप रहेगा वो रहेगा, देखिए ये आप देख रहे हैं मेरे हाथ में इस वक्त एक ईयरबड है और ईयरबड से हम पहले जो है यहाँ से देखिए जो ना कॉर्नर में कचरा जमता है viewfinder पे, वो हम निकालने की कोशिश करेंगे। यहाँ पर भी आपको ऐसे सर्कुलर मोशन में है करना है, देखिए थोड़ा थोड़ा अगर कोई डस्ट है तो निकल जाएगी। यहाँ से कॉर्नर से आपको ऐसे सर्कुलर में लेना है इस, इस तरह से, ठीक है, बीच में से नहीं, और बीच में से सिर्फ हमें हल्के से बहुत लाइटली प्रेस करना है दोस्तों, क्योंकि इसमें छोटे छोटे रेशे होते हैं। और उसके बाद जो है ये देखिए तो काफ़ी हद तक हमारा जो viewfinder है दोस्तों वो भी अच्छे से क्लीन हो गया है। अब हम क्या करेंगे, दूसरा हिस्सा लेंगे इसका ईयरबड का, और <clears throat> यहाँ पर जो है हल्का समय से लिक्विड इस पर भी लगा देता हूँ, देखिए इस तरह से। और ये लिक्विड हम थोड़ा सा यहाँ पर देखिए, अब जब लिक्विड लग गया तो ध्यान रखिए आपको एक डायरेक्शन में ही करना है, सर्कुलर नहीं करना है। या तो देखिए इस डायरेक्शन में, आपको ऐसा नहीं कि ऐसा ऐसा घुमा रहे हैं, इससे आपके स्क्रैच आने के चांस रहते हैं, क्योंकि गीला होने के बाद क्या होता है कि डस्ट पार्टिकल बहुत इनविजिबल होते हैं, आपको पता नहीं चलता है। देखिए ये देख रहे हैं आप डस्ट कैसे निकल रही है।
छोटे छोटी चीज़ें हैं, महीनों की डस्ट दोस्तों जमा रहती है और यही जो है धीरे धीरे आपके यहाँ से sensor में एंटर करती है। मेरा हमेशा से आइडिया जब आप शूट ना करें तो यहाँ पे एक बटन होता है, इस बटन को दबाएंगे तो इस तरह से देखिए ये दरवाज़ा बंद हो जाता है, यानी कि छोटी सी खिड़की बंद हो जाती है, तो viewfinder से कोई भी डस्ट पार्टिकल जो है sensor पे नहीं जाते। तो ये भी एक तरीका है आपके sensor को बचाने का। और जब आप शूट कर रहे हैं तो इसे खोल दीजिए, नहीं शूट कर रहे हैं तो इसे बंद कर दीजिए। तो आप देख रहे हैं यहाँ से कितने अच्छे से हमने जो है पूरा ये क्लीन कर लिया है। अब एक बार और दोस्तों हम जो है इसको अच्छे से साफ़ कर लेंगे microfibre cloth से अच्छे से आप। तो यहाँ पर दोस्तों बस ये ही छोटी सी चीज़ें हैं जो मैंने आपको बताया। मेन था हमारा ये देखिए एक साइड से हमने कर लिया है और अब देख रहे हैं कि कैमरा जो है जितनी भी डस्ट थी हमारे कैमरा में वो सारी निकल चुकी है। एंड now back side आप देखेंगे तो बिल्कुल हमारा कैमरा एकदम ब्रांड न्यू नज़र आ रहा है। ये ध्यान रखिए कि यहाँ पर जो इलेक्ट्रॉनिक ये देखिए जो सर्किट्स होते हैं यहाँ पर आपको लिक्विड बिल्कुल भी नहीं लगाना है, ना ही microfibre cloth लगाना है। इस बात का आप ध्यान रखिए क्योंकि वो डैमेज हो सकता है। बाकी हिस्सा जो है वो आप आसानी से इस तरह से आप क्लीन कर सकते हैं। सो ये दोस्तों हमारी हो गई पूरी कैमरा की सर्विसिंग और ये सब हमने जो है अपने घर बैठ के दोस्तों कर लिया। और आप देख रहे हैं नाउ हमारा कैमरा जो है ऑलमोस्ट आप देख पा रहे हो बिल्कुल अच्छी कंडीशन में हो गया है और एकदम ब्रांड न्यू नज़र आ रहा है। तो ये था एक छोटा सा वीडियो जहां मैंने कोशिश की आपको बताने की घर में बैठ के किस तरह से हम अपनी कैमरा की सर्विसिंग कर सकते हैं। sensor साफ हो गया, viewfinder हमारा क्लीन हो गया और साथ साथ जो है हमारा पीछे का lcd screen और पूरी camera Body हमने क्लीन कर ली। अब अगर इसके बाद भी आपकी फ़ोटोज़ के अंदर आपको लग रहा है कुछ डस्ट पार्टिकल्स दिखाई दे रहे हैं या डॉट डॉट्स आ रहे हैं, तो उसके बाद भैया आपको खुद sensor साफ नहीं करना है दोस्तों, वो आपको सर्विस सेंटर ले जाना है, क्योंकि मैं आपको बिल्कुल भी सलाह नहीं दूंगा कि आप sensor से जो है किसी भी तरह की छेड़छाड़ करें या आप ये बर्ड वर्ड वहाँ लगा दें या इस तरह से जो है कोई भी ब्रश व्रश या इस तरह की कोई भी ऑब्जेक्ट्स जो है वो आपके sensor को बिल्कुल भी या mirror को टच नहीं करने चाहिए। दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो जल्दी से इसे लाइक कर दो, चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब। इसी तरह की photography tips and tricks tutorial देखने के लिए जल्दी मिलते हैं फिर नए वीडियो के साथ। Thanks for watching.